Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और Mobile से अपने चैनल को ऑपरेट करते हैं, Mobile से ही Video upload करते हैं, तो आज के इस Video में मैं आपको Mobile से Video upload करने का एक बहुत ही नया तरीका बताने वाला हूं। छोटी सी Video है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए Video को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। Video को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई Video की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक आप क्या करते थे कि आपको अगर अपने Mobile से Video upload करनी होती थी तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र में जाते थे, उसे डेस्कटॉप साइड में कन्वर्ट करते थे और वहाँ जाके आप अपनी Video upload करते थे। उसे बार बार जूम इन जूम आउट करके आप अपनी Video को वहाँ पे सब कुछ करके वहाँ उसे अपलोड करते थे, या फिर आप अपने YouTube एप्लीकेशन से अपनी Video को डायरेक्ट अपलोड कर देते थे। या कुछ दिन पहले वाई टी स्टूडियो का भी अपडेट आया था कि आप वाई टी स्टूडियो में जाके वहाँ पे अपनी Video प्लस पे क्लिक करके वहाँ से अपनी Video आप डायरेक्ट अपलोड कर देते थे। लेकिन आप यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं जो मैं आपको अभी बता देता हूँ कि क्या होता है कि मान लीजिए अगर आप डेस्कटॉप से या अपने लैपटॉप से कोई Video upload कर रहे होते हैं तो वहाँ पे सबसे पहले आपकी Video upload होती है, फिर उसमें प्रोसेसिंग होती है, उसमें एच डी में प्रोसेसिंग होती है, प्रोसेसिंग होने के बाद उस पर सारे कॉपीराइट क्लेम तो नहीं है, ये सब चेकिंग होती है, उसके बाद आपकी Video upload होती है। लेकिन जब आप अपने Mobile से YouTube एप्लीकेशन से डायरेक्ट Video upload कर देते हैं तो यहाँ पे आप ये बहुत बड़ी गलती करते हैं। अगर आप ऐसे डायरेक्ट कर देंगे तो उसमें आपको ये पता नहीं चलेगा कि आपकी Video में कोई कॉपीराइट क्लेम है या नहीं। वो आपको बाद में अपलोड करने के बाद पता लगेगा कि आपकी Video में कॉपीराइट क्लेम आया है, आपकी Video में आपने किसी पॉलिसी का उल्लंघन किया है। लेकिन अगर आप लैपटॉप से करते थे तो वहाँ पे आपको पहले ही पता लग जाता था जब वो चेक करता था अपलोड करने से पहले। तो ये आप गलती करते थे और इस गलती को दूर करने के लिए मैं आपके लिए एक नया तरीका यहाँ पे लेके आया हूँ। मैं क्या YouTube ने एक नया फीचर आप सभी के लिए लाया है Mobile के लिए Video upload करते हैं अगर आप, तो इस नए फीचर के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। तो मैं आपको लेके चलता हूँ अपने Mobile की स्क्रीन पे और बताता हूँ इस नए फीचर के बारे में।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने Mobile की स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे हम वाई टी स्टूडियो के अंदर चलते हैं। मैं आपको जो तरीका बताने वाला हूँ वो ध्यान से देखिएगा। वाई टी स्टूडियो के अंदर आप जब आएंगे तो यहाँ पे आपको अपने जो टॉप राइट में प्रोफाइल का आइकन है इस पर क्लिक करना है। एक नया फीचर यहाँ पे है, उसे आपको ऑन कर लेना है। उसका मैं फ़ायदा भी आपको बताऊँगा। ये आपके सामने आएगा, यहाँ से आपको सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग में आपको यहाँ पे पुश नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है।
और यहाँ से ये पॉलिसी का जो फोर्थ नंबर पे है, ये अगर आपका ऑफ है तो इसे आप ऑन कर लेंगे। इससे आपका क्या फ़ायदा होगा कि जब आप Video अपलोड करने जाएंगे तो वहाँ पे आपको अगर वीडियो में कोई कॉपीराइट इशू होगा, कोई स्ट्राइक, कोई चेक्स, ये सब कुछ आपको कंप्लीट करके देगा। अगर कोई इशू होगा तो ये आपको नोटिफिकेशन के थ्रू बता देगा कि आपकी वीडियो में कॉपीराइट इशू है, या फिर अगर आपकी वीडियो बिल्कुल क्लीन होगी तो चेक्स होने के बाद ये सब ये कह देगा कि आपकी वीडियो अपलोडिंग के लिए तैयार है, जैसे आपको डेस्कटॉप लैपटॉप पे दिखाई देता है। तो ये फीचर ऑन करने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, आपकी वीडियो को बूस्ट भी मिलेगा। तो आपको ये सब ध्यान से इस फीचर को ऑन कर लेना है अगर ऑफ है तो, और फिर अपनी वीडियो को आपको अपलोड करना है।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.